हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमेंद्र शर्मा, आपका स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker पर बच्चों। तो बच्चों आज के इस पेपर में, ठीक है, आज के इस पेपर में बच्चों हम देखते हैं हम आपके लिए क्या लेके आए हैं। आज के इस पेपर में बच्चों हम आपके लिए लेके आए हैं Physics का, ठीक है, किसका लेके आए हैं, Bsc पार्ट 2nd year का Physics का सेकंड पेपर है बच्चों। किसका है, Physics का सेकंड पेपर हम आपके लिए लेके आए हैं। तो इसमें हम आपके लिए बताते हैं वेरी Important Question है, ठीक है, सभी Mcq क्वेश्चन है, सभी की सभी Objective Question है बच्चों, ठीक है, आपको सभी क्वेश्चन देखना है, वेरी वेरी Important Question है, ठीक है, तो देखते रहिएगा। और इसमें देखेंगे हम आपके लिए एक बात बताते हैं, इसकी जो पीडीएफ है वो बच्चों हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप पीडीएफ को वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाली है, ठीक है, पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगी बच्चों। तो देखेंगे लास्ट तक पूरी वीडियो को देखेंगे, क्योंकि वेरी Important Question लाए हम आपके लिए इस वीडियो में, ठीक है। सभी की सभी Objective Question है और बाहर से कुछ नहीं आने वाला है, सभी इसी में से आने वाला है, तो जरूर देखें, लास्ट तक देखेंगे पूरी वीडियो को, पूरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बेटा, ठीक है। और बेटा वीडियो को लाइक करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, और क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे सभी बच्चे, जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे और देखेंगे पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो एक बात बता दें बच्चों, इसमें जो है हम आपको फर्स्ट और सेकंड यूनिट भाग वन में करवाने वाले हैं, वीडियो भाग वन में फर्स्ट और सेकंड यूनिट करवाने वाले हैं, ठीक है। और इसके बाद की जो वीडियो रही थर्ड और फोर्थ यूनिट जो है वो हम भाग टू में करवाएंगे, ठीक है। वीडियो भाग टू में थर्ड और फोर्थ यूनिट करवाएंगे और फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो है वीडियो भाग फर्स्ट में करवाने वाले हैं, ठीक है। तो देखेंगे बच्चों इसमें पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। पहला क्वेश्चन हमारा दिया है, प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से केवल एक विकल्प सही है, सही विकल्प को चुनकर लिखना है। यानी कि चार विकल्प दिए हुए होंगे और चार में से हमें क्या करना है, एक विकल्प को चुनकर लिखना है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन दिया है, त्रिज्या ए की आवेशित रिंग पर वैद्युत क्षेत्र अधिकतम होता है जबकि अक्षीय दूरी x हो। तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द, ठीक है, x equal to A upon under root दो, ए अपॉन अंडर रूट दो, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बायोसेवर्ट नियम है। बायोसेवर्ट नियम कौन सा है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा। देखेंगे सभी बच्चे देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों को क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट राइट रहने वाला है। B equal to mu zero I upon four pi समाकलन sine theta upon R square D L, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लंबे सीधे सुचालक में प्रवाहित धारा आई द्वारा उत्पादित चुंबकीय क्षेत्र अनुक्रमानुपाती है। तो जल्दी से बताएंगे किसके अनुक्रमानुपाती है, राइट आंसर इसका क्या होगा। तो इसका देखेंगे राइट आंसर जो होगा बच्चों को क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा आई, आई इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है किसी कुंडली में संचित चुंबकीय ऊर्जा घनत्व है। किसी कुंडली में संचित चुंबकीय ऊर्जा घनत्व है, तो जल्दी से बताएंगे इसका क्या राइट आंसर रहने वाला है। जल्दी से बताएंगे इसका क्या राइट आंसर रहने वाला है बच्चों। तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, B two upon B, B two upon two mu zero, two mu zero, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक न्यूट्रॉन we गति से चुंबकीय क्षेत्र वी यानी टेस्ला की चुंबकीय रेखाओं के लंबवत प्रवेश करता है, न्यूट्रॉन पर बल है, न्यूट्रॉन पर बल है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट रहेगा शून्य, शून्य इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एक वृत्ताकार छल्ले की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है तथा उसमें 0.1 एम्पियर धारा बह रही है, इसका चुंबकीय आघूर्ण है, इसका चुंबकीय आघूर्ण कौन सा होगा, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से बच्चे, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है। वेरी Important Question है बच्चों, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, ठीक है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा, ऑप्शन नंबर द इसका राइट होगा, seven point eight five into ten to power minus four ampere square A M square, ये हमारा राइट आंसर होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वैद्युत क्षेत्र के एकांक आयतन की ऊर्जा होगी। तो वैद्युत क्षेत्र के एकांक आयतन की ऊर्जा कितनी होगी, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, राइट आंसर बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा, one upon two epsilon zero square हमारा यह राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा। ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर होगा one upon two epsilon zero E square, ये हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है बच्चों। अगला देखेंगे बच्चों, अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाली वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे, ठीक है। <clears throat> और साथ साथ में वीडियो को लाइक करते रहिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए, शेयर भी करते रहिएगा। तो देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक वृत्ताकार लूप जिसमें आई धारा प्रवाहित है के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा, इसमें राइट आंसर कौन सा होगा, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर होगा mu zero I upon two R, mu zero I upon two R, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक है, तो कौन सा है एसआई मात्रक इसका, तो देखेंगे इसका जो एसआई मात्रक होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर आ वेबर, वेबर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आवेश वितरण का चतुर्ध्रुव चतुर चतुर्ध्रुव आघूर्ण है, तो जल्दी से बताएंगे एक आवेश वितरण का चतुर्ध्रुव आघूर्ण है, कौन सा राइट आंसर रहेगा इसका, इसका कौन सा राइट आंसर रहेगा बच्चों, देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा two Q A square, two Q A square, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, कितनी होती है, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे कितनी होती है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा six point two five into ten to power eighteen, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई वेक्टर तथा वैद्युत विभव में संबंध है, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सभी बच्चे बताते रहेंगे राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वह क्या है, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, E vector equal to minus grad V, minus grad V, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, दो आवेश कुछ दूरी पर रखे गए हैं, यदि उनके मध्य एक कांच का गुटका रखा जाए तो उनके बीच बल, तो उनके बीच बल कैसा होगा, बढ़ेगा घटेगा कैसा होगा। तो देखेंगे इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वह क्या होगा, ऑप्शन नंबर सा घटेगा, उनके बीच का बल कैसा होगा, घटेगा, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, विद्युत क्षेत्र की वेक्टर में स्थित परीक्षण आवेश क्यू द्वारा अनुभव किया जाने वाला बल है, अनुभव किया जाने वाला बल है, तो कौन सा है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है भाई क्या है, option number A, option number A हो जाएगा, F vector equal to Q E vector, F vector equal to Q E vector, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा संबंध नहीं है, तो निम्न में से कौन सा संबंध नहीं है, तो राइट आंसर कौन सा होगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा होगा जल्दी से बताएंगे। देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा होगा delta into V vector equal to zero, ये हमारा राइट आंसर होगा, इक्वल टू जीरो, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, समान आवेश घनत्व घनत्व सिग्मा वाली दो विपरीत आवेशित प्लेटों के बीच विद्युत क्षेत्र होगा, तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा, इसमें राइट आंसर कौन सा होगा जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ होगा, sigma upon epsilon zero, sigma upon epsilon zero, ये हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, गॉस के नियम को प्रदर्शित करता है, गॉस के नियम को कौन प्रदर्शित करता है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, राइट आंसर क्या रहने वाला है, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वह क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा, D D vector equal to P, ठीक है, D I V D vector equal to P, ये हमारा राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व एल जिसमें फेरों की संख्या एन तथा विद्युत धारा आई के कारण चुंबकीय फ्लक्स फाई है परिभाषित किया जाता है। तो किससे परिभाषित किया जाता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो जल्दी से बताएंगे बच्चों राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बा L is equal to N I upon phi, L is equal to N I upon phi इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है J vector equal to J vector equal to sigma E vector प्रदर्शित करती है, सिग्मा ई वेक्टर प्रदर्शित करती है। तो इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बाईस का राइट रहेगा ओम के नियम को, ओम के नियम को प्रदर्शित करती है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। तो अगला देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है लेंज का नियम आधारित है, लेंज, ठीक है। तो लेंज का नियम आधारित है, जल्दी से बताएंगे किस पर आधारित है, राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। ऊर्जा संरक्षण पर ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ऊर्जा संरक्षण पर हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व बी वेक्टर तथा वेक्टर विभव ए वेक्टर से संबंध में संबंध है। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसका। जल्दी से सभी बच्चे राइट आंसर का जवाब देंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वही क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बार राइट आंसर रहेगा, B vector equal to delta into A vector, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा। तो अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला हमारा आपकी स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है वैद्युत क्षेत्र की इकाई है, वैद्युत क्षेत्र की इकाई है कौन सी है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसका। तो देखेंगे वैद्युत क्षेत्र की इकाई जो है वो क्या है, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, वोल्ट प्रति मीटर, वोल्ट प्रति मीटर ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला next question, E equal to zero वाले क्षेत्र में विभव V का दूरी आर के साथ परिवर्तन होगा। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा बच्चों, इसका राइट आंसर बच्चों क्या रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वही क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा रहेगा, बी इक्वल टू नियत, बी इक्वल टू नियत, बी बराबर नियत, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पृष्ठ आवेश घनत्व का मात्रक है, पृष्ठ आवेश घनत्व का मात्रक है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है भाई क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा, कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर, क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दा कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, जल्दी से क्लास को शेयर करिएगा, क्लास को एक बार जल्दी से शेयर करिएगा, फटाफट फटाफट जल्दी से शेयर करिएगा क्लास को, और लाइक करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा बच्चों, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, जो कि हमारे आने वाली वीडियोज़ और नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। तो देखते हैं बच्चों, अगला बोलते हैं, अगला चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिया है वायु का परावैद्युतांक है, तो वायु का परावैद्युतांक कितना होता है जल्दी से बताएंगे। तो इसका जो परावैद्युतांक होता है वो कितना होता है, ऑप्शन नंबर बा वन होता है, वन होता है, ठीक है। ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी धारायुक्त आर त्रिज्या के वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की चुंबकीय क्षेत्र को मान समानुपाती होता है, जल्दी से बताएंगे। चुंबकीय क्षेत्र का मान समानुपाती होता है, जल्दी से राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा? तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा, I upon R, I upon R इसका राइट आंसर रहेगा, आई अपॉइंट आर इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र वेक्टर की डाइवर्जेंस होती है, चुंबकीय क्षेत्र वेक्टर की डाइवर्जेंस होती है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहेगा वही रहेगा ऑप्शन नंबर सा रहेगा, जीरो, जीरो इसका राइट आंसर रहेगा, शून्य इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एक गतिमान विद्युत आवेश उत्पन्न करता है, तो जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा, ऑप्शन नंबर सा रहेगा, विद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र दोनों, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में 30 डिग्री पर प्रवेश करता है, इसका पथ है, तो इसका पथ है कौन सा है जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका। तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, कुंडलिनी। कैसा पथ है, कुंडलिनी पथ है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अनंत लंबाई की परिनालिका के बाहर चुंबकीय क्षेत्र होता है, जल्दी से बताएंगे अनंत लंबाई की परिनालिका के बाहर चुंबकीय क्षेत्र होता है, जल्दी से बताएंगे कितना होता है, राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, शून्य होता है। कैसा होता है, शून्य होता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है चुंबकीय क्षेत्र में रखे हुए धारावाही चालक पर लगने वाला बल होता है, तो कैसा होता है जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ रहेगा। I V L I V L sine theta, I V L sine theta, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी आवेशित गोलीय कोश के कारण वैद्युत क्षेत्र शून्य होता है, वैद्युत क्षेत्र कितना होता है जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, किसी आंतरिक बिंदु पर, किसी आंतरिक बिंदु पर ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा, देखेंगे एल लंबाई व एन फेरों वाली परिनालिका के भीतर चुंबकीय प्रेरण का मान होता है, चुंबकीय प्रेरण का मान होता है। तो जल्दी से बताएंगे क्या ऑप्शन रहेगा इसका, इसका ऑप्शन क्या रहने वाला है, जल्दी से जल्दी से नेक्स्ट जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा mu zero N upon L I, mu zero N upon L I, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का विमीय सूत्र है। जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। सभी बच्चे इसका राइट जवाब देंगे, कौन सा ऑप्शन राइट रहेगा हमारा। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, M L T minus three A minus one, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है संधारित्र की ऊर्जा है, संधारित्र की ऊर्जा है, तो संधारित्र की ऊर्जा है जल्दी से बताएंगे कितनी है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, हाफ सी बी स्क्वायर, यानी कि one upon two C V square, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आठ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, गॉस प्रमेय का प्रयोग किया जा सकता है, गॉस प्रमेय का प्रयोग किया जा सकता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, स्थिर व गतिशील दोनों प्रकार के आवेशों के लिए, स्थिर व गतिशील दोनों प्रकार के आवेशों के लिए हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बच्चों, एक वैद्युत द्विध्रुव के लिए दूरी आर के साथ वैद्युत विभव बदलता है, वैद्युत विभव बदलता है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, option number R, R minus two, R की पावर माइनस टू, आर की पावर माइनस टू, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत क्षेत्र ई वेक्टर की दिशा से 180 डिग्री घुमाने के लिए किसी द्विध्रुव पी वेक्टर पर किए गए कार्य का मान होगा। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या होगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से जवाब देंगे इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या रहने वाला है हमारा, ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। क्या ऑप्शन नंबर सा हमारा रहने वाला है, two P E, two P E हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एक समान पृष्ठ आवेश घनत्व सिग्मा वाले चालक पृष्ठ के निकट वैद्युत क्षेत्र होता है। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या होगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वही क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा रहेगा, सिग्मा अपॉइंट एप्सिलॉन जीरो पृष्ठ के अभिलंबवत, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। सिग्मा अपॉइंट एप्सिलॉन जीरो पृष्ठ के अभिलंबवत, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्षेत्र विभव V equal to four X square plus three Y square minus A Z square से निरूपित किया जाता है, बिंदु टू थ्री फोर पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी, तो कितनी होगी जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसमें।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द, उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी कि इनमें से कोई सा ऑप्शन नहीं होगा। राइट आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर द, ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं, हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट यूनिट की तरफ बढ़ते हैं। यूनिट आ गई आपकी सेकंड, ठीक है। तो हम पहले ही बता चुके हैं आपके लिए कि वीडियो भाग फर्स्ट में हम फर्स्ट और सेकंड यूनिट करवाने वाले हैं, ठीक है। तो देखेंगे सेकंड यूनिट, सेकंड यूनिट में हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन बढ़ने से पहले जल्दी से जल्दी से सभी लोग क्लास को शेयर करेंगे, ठीक है। जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे और लाइक करते रहेंगे वीडियो को, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलेंगे बच्चों, ठीक है। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। और इसकी पीडीएफ बच्चों हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसका पहला क्वेश्चन क्या रहने वाला हमारा, चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्जा घनत्व है, ठीक है। तो चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्जा घनत्व है कितना है, जल्दी से बताएंगे। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बार, ठीक है, mu H square upon two, mu H square upon two, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बार, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात की जा सकती है। तो प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात की जा सकती है, कौन से नियम से ज्ञात की जा सकती है, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बार, ठीक है, लेंज के नियम से, लेंज के नियम से जो है क्या करा जाता है, प्रेरित धारा की दिशा को ज्ञात किया जा सकता है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसी शुद्ध प्रेरकत्व एल की धा, एल के धारा में आई प्रवाहित होने पर औसत संचित ऊर्जा होगी, ठीक है। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो हमारा क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर द, ठीक है, L I square upon two, L I square upon two ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है आपकी स्क्रीन पे, स्थैतिक चुंबकीय क्षेत्र के लिए मैक्सवेल का समीकरण है। तो मैक्सवेल का समीकरण है, राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों को क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा। Delta into B vector equal to zero, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थायी धारा के लिए विस्थापन धारा का मान है, ठीक है, स्थायी धारा के लिए विस्थापन धारा का मान है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे। देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, शून्य, शून्य इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, परिवर्ती धारा वितरण के लिए शांत सातन शांतत्य समीकरण है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसमें से। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट रहेगा, ठीक है। Dives J vector equal to equal to minus delta P upon delta T, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर का हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वैद्युत क्षेत्र सदिश ई वेक्टर तथा चुंबकीय क्षेत्र सदिश एच वेक्टर के परिणाम में संबंध है, ठीक है। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। E equal to under root mu zero upon epsilon zero H, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत क्षेत्र के लिए मैक्सवेल का कर्ल समीकरण, जल्दी से देखेंगे, समी जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा रहेगा। Curl E vector equal to minus delta V vector upon delta T, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अन्योन्य प्रेरण के लिए व्युत्क्रम प्रमेय है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा, राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, M twelve upon M twelve equal to M twenty one, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी परिनालिका के फेरों की संख्या तथा उसकी लंबाई दोगुनी कर दें तो उसका स्वयं तो उसका स्वयं प्रेरकत्व हो जाएगा, तो उसका स्वयं प्रेरकत्व हो जाएगा। ये हमारा क्या क्या हुआ राइट आंसर इसमें क्या होगा हमारा राइट आंसर इसमें हमारा क्या रहने वाला है बच्चों। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर, तो इसमें हमारा जो ऑप्शन नंबर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, दो गुना, दो गुना ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज की थी, ठीक है, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज की थी किसने की थी, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, तो ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहेगा फैराडे ने, ठीक है, फैराडे ने की थी, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, समय के साथ परिवर्तित धारा के लिए एम्पियर का नियम है, ठीक है, तो एम्पियर का नियम है, ये हमारा राइट आंसर इसमें कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे बताएंगे इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसमें हमारा जो राइट आंसर रहेगा बच्चों को क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, phi B vector into D L vector equal to mu zero समाकलन समानुपाती एस बड़े ब्रैकेट में J vector plus epsilon zero delta E vector upon delta T Y equal to equal to D A vector, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, हेनरी मात्रक है, हेनरी मात्रक है, तो किसका मात्रक है जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, प्रेरकत्व का, प्रेरकत्व का मात्रक ये हमारा राइट रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कुंडली में फेरों की संख्या दुगनी कर दी जाए तो उसमें प्रेरित प्रेरित बी बार बल हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, राइट आंसर इसका क्या रहेगा? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट रहेगा, चार गुना, चार गुना इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? डी I D I V यानी कि diverge B vector equal to zero का तात्पर्य है। जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा? तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, एकल चुंबकीय ध्रुव का अस्तित्व संभव नहीं है, एकल चुंबकीय ध्रुव का अस्तित्व संभव नहीं है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे, इनमें से कौन सा समीकरण फैराडे के वैद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम के अनुसार नहीं है? इसमें हमारा क्या होगा, इसमें हमारा राइट आंसर क्या होगा बच्चों? तो इसमें हमारा जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, D I V E vector equal to minus delta V vector upon delta T, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परिनालिका की लंबाई एल तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद ए है, एन फेरों की इस परि, परिनालिका का स्वयं प्रेरकत्व होगा। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या होगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह हमारा क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, mu zero N square A upon L, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक कुंडली में धारा 0.01 सेकंड में 2 एम्पियर से घटकर शून्य हो जाती है, तब द्वितीय कुंडली में 1000 वोल्ट बी व बल पैदा होता है, दोनों कुंडलियों के मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व होगा। तो जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा होगा इसमें से। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर होगा हमारा क्या होगा? ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, five point zero H, five point zero H की हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? प्रक्षेप धारा मापी में धारा सुग्राहित तथा आवेश सुग्राहित की निष्पत्ति होती है। तो जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा होगा, इसमें राइट आंसर कौन सा होगा जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर होगा हमारा क्या होगा? ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, two pi upon F, two pi upon F ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेरकत्व का एसआई मात्रक हेनरी लिखा जा सकता है, प्रेरकत्व का एसआई मात्रक हेनरी लिखा जा सकता है। इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा हमारा, इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा होगा जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है, इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या रहने वाला है बच्चों? ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, उपयुक्त में सभी, उपयुक्त सभी, ये हमारा राइट आंसर होगा। बेवर एम, बेवर प्रति एम्पियर भी, वोल्ट सेकंड प्रति मीटर भी, प्रति एम्पियर भी और जूल प्रति एम्पियर स्क्वायर भी, ये हमारा चारों होंगे, तीनों होंगे। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? स्वयं प्रेरकत्व एल के चालक में धारा बढ़ने से किसी क्षण उत्पन्न विभव बल का मान होता है। जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? जल्दी से राइट आंसर बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहने वाला है, minus L D I upon D T, minus L D I upon D T हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। ऑप्शन नंबर सात हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, बीटाट्रॉन में इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, बीटाट्रॉन में इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, राइट आंसर बताएंगे कौन सा रहेगा इसमें, राइट आंसर बताएंगे कौन सा रहेगा। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा बच्चों हमारा कौन सा रहने वाला है? ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहने वाला है, ठीक है। परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र में, परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र में ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा समीकरण मैक्सवेल समीकरण नहीं है? तो कौन सा समीकरण है जो मैक्सवेल समीकरण नहीं है? राइट आंसर बताएंगे इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा? ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। Delta into D vector equal to P A हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रक्षेप धारा मापी मापता है, प्रक्षेप धारा मापी मापता है, तो जल्दी से बताएंगे क्या मापता है, राइट आंसर इसका क्या रहेगा? तो देखेंगे ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहेगा आवेश, ठीक है, आवेश इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों, आवेश इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एम्पियर का नियत बताता है, एम्पियर का नियत बताता है, क्या बताता है? राइट आंसर बताएंगे जल्दी से सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे। तो ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा चुंबकीय क्षेत्र का परिसंचरण, चुंबकीय क्षेत्र का परिसंचरण हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्यावर्ती धारा वोल्टता को प्रेरित कर सकती है क्योंकि उसका चुंबकीय क्षेत्र, क्योंकि उसका चुंबकीय क्षेत्र कैसा है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कैसा रहने वाला है? ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है, यानी कि समय परिवर्ती है, क्योंकि उसका चुंबकीय क्षेत्र समय परिवर्ती है, ठीक है। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? एक दो मीटर लंबा तार 0.5 वेबर प्रति मीटर स्क्वायर चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत लंबवत एक मीटर प्रति सेकंड के वेग से गतिमान है, उसमें त्वरित विभव बल है। तो जल्दी से बताएंगे, जल्दी से राइट आंसर क्या रहेगा? तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट रहेगा, ठीक है, one point zero volt, one point zero volt ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक सीधे तार का स्वयं प्रेरकत्व होता है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा जीरो, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मैक्सवेल का समीकरण नहीं है, मैक्सवेल का समीकरण नहीं है, कौन सा नहीं है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका। तो देखेंगे बच्चों ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा D I V V vector equal to mu zero J vector equal to, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा बच्चों, ठीक है। ये जो है क्वेश्चन इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था बच्चों, ठीक है। तो जल्दी से लाइक करेंगे, शेयर करेंगे बच्चों, शेयर करते रहेंगे और जल्दी से, और बच्चों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो बच्चों तो कृपया करके लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है।
और लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, बड़े मजे आने वाले हैं पूरी वीडियो में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है बच्चों, मजे आने वाले हैं इस वीडियो में। तो मिलते हैं बेटो एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। जय हिंद बच्चों।